So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज बात होगी bank nifty और nifty की, और यहाँ पर बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि bank nifty और nifty कल गैप अप खुलने वाले हैं। उसके पीछे के कई सारे रीजंस हैं, तो सारे रीजंस को हम यहाँ पर क्लैरिफाई करने वाले हैं। तो गाइस, वीडियो को आगे कंटिन्यू करो उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल आइकन को दबा देना कि जब भी मैं वीडियो बनाऊं तो आप तक नोटिफिकेशन उसका आ जाए। तो यहाँ पर bank nifty में अगर देखें गाइस तो आज एक अच्छा उछाल भी हमें देखने को मिला और हम जब लाइव आया था तब हमने काफ़ी अच्छा ट्रेड भी यहाँ पर कैच किया था। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आप देख सकते हो मॉर्निंग में बिल्कुल एक ह्यूज रेड कैंडल यहाँ पर बनी, एक बड़ी रेड कैंडल हमें यहाँ पर देखने को मिली थी, आप यहाँ पर देखोगे। और उसके बाद ये थोड़ा साइडवेज चलना यहाँ से स्टार्ट हो गया। उसके बाद हमने क्लियरली अपडेट दे दी थी कि यहाँ पर आपको वेट करना है एक प्रॉपर ब्रेकआउट का, और ब्रेकआउट यहाँ पर मिला हमें चालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस के लेवल पर। चालीस हज़ार आठ सौ सैंतीस का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, वो मैं आपको बता देता हूँ क्यों। तो वन आवर के टाइम फ्रेम पर अगर हम देखें तो यहाँ पर आप पहले देख सकते हो गाइस, इसी लेवल से एक बड़ा फॉल आया था। आ, मैं बात कर रहा हूँ 10 मार्च की। 10 मार्च के दिन एक ह्यूज गैप डाउन यहाँ पर हमें देखने को मिला था, एक बड़ी गिरावट हमें देखने को मिली थी। उसके बाद एक गिरावट कितनी थी, कितने पॉइंट की थी, वो अगर हम देखें तो यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग साढ़े तीन सौ पॉइंट एक गैप डाउन यहाँ पर खुला था। तो एक इम्पोर्टेंट लेवल था हमारे लिए कि यहाँ पर अगर सपोर्ट लेगा तो बिल्कुल एक गैप फिलिंग के लिए ऊपर जा सकता है। और हमने यहाँ पर टारगेट भी यहाँ पर बता के रखे थे कि कौन से टारगेट यहाँ पर अचीव हो सकते थे। तो हमारा टारगेट वही था कि गैप फिल हो सकता है। तो आज यहाँ पर इकतालीस हज़ार दो सौ के अराउंड का टारगेट था हमारा, क्योंकि यहाँ पर एक double top type scene create हुआ था। उसके बाद एक ह्यूज गिरावट आई थी, वो भी हम पहले क्लियर कर चुके थे। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर आज देख सकते हो गाइस कि फाइव मिनट चार्ट फ्रेम पर हमने क्लियर कर दिया था, हम जब लाइव आए थे, कि यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम ऊपर की ओर का आ सकता है और वो हमें देखने को मिला भी। यहाँ से हमने एंट्री ली थी, 10 पॉइंट का एसएल था हमारा और लगभग 140 के अराउंड का हमारे पॉइंट्स थे। आ, हमें लग रहा था कि डे हाई तक का हमारा टारगेट था और बिल्कुल वो डे हाई तक ये गया भी। उसके बाद यहाँ से रिजेक्शन आने स्टार्ट हो गए, एक प्रॉफिट बुकिंग आई और फिर उसके बाद एक गिरावट आना स्टार्ट हो गई। तो गाइस कल के लिए यहाँ पर आप क्या ट्रेड प्लान कर सकते हो, तो कल के लिए अगर देखें, पहले मैं इसे हटा देता हूँ।
सो, यहाँ पर आप देखोगे तो अब एक सपोर्ट ए शो कर रहा है, एक सपोर्ट लेके ऊपर की ओर बिल्कुल ये जाने की इसकी कोशिश चल रही है। इस सपोर्ट रेंज से ऊपर ये जाएगा और वही अगर आप देखो तो ऊपर से हमें एक बिल्कुल लग रहा है एक स्ट्रॉन्ग गैप अप यहाँ पर हो सकता है, क्योंकि यहाँ पर एक ब्रेकआउट का सीन भी क्रिएट हो सकता है। कैसे एक ब्रेकआउट का सीन भी क्रिएट हो सकता है, एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न आप इसे कह सकते हो। और यहाँ पर ये जो ट्रेड लाइन है, ये ऊपर जो ट्रेड लाइन ये आपको दिख रही है, एक इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन है। एक गैप अप अगर होता है तो यहाँ से बिल्कुल इकतालीस दो सौ का वो गैप जो है वो तो फील होगा ही होगा, बट वही अगर आप देखो तो ए ट्रेड लाइन अगर ब्रेक होती है तो उससे भी बड़े लेवल्स यहाँ पर अचीव हो सकता है। क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे जब डे वन टाइम फ्रेम पर अगर हम चले, यहाँ पर आप देख सकते हो डे वन टाइम फ्रेम पर मैं यहाँ पर आ गया हूँ, तो bank nifty में ऑलरेडी इस ट्रेड लाइन से काफ़ी सारे रिजेक्शंस आपको देखने को मिलेंगे। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक रिजेक्शन लेके काफ़ी बड़ा फॉल आया था, फिर उसके बाद इस पर्टिकुलर लेवल से यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से गिरावट आई, फिर यहाँ से ऊपर की ओर जाने की कोशिश करें, बट यहीं से भी एक गिरावट आपको देखने को मिलती है। तो कल अगर ये लेवल ब्रेक हो जाता है गाइस तो काफ़ी अच्छे लेवल्स यहाँ पर हमें अचीव होते हुए नजर आ जाएंगे, काफ़ी अच्छे टारगेट्स हमें दिख सकते हैं। और यहाँ पर आने वाले टाइम में ये बिल्कुल जा सकता है इकतालीस हज़ार चार सौ चालीस के अराउंड का जो लेवल है, जहाँ से गिरावट आई थी, तो ऑल टाइम हाई पे ये फिर से जाने वाला है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, बस आपको वेट करना है एक प्रॉपर ब्रेकआउट का। ब्रेकआउट जैसे ही मिलता है और बिल्कुल यहाँ पर आप पॉजिटिव इसमें रह सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बिल्कुल pure price action bank Nifty में पहले भी काम किया है। यहाँ पर जब हमने बोला था एक सिमेट्रिकल टाइप पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हो रहा है और इस पैटर्न के बाद एक ब्रेकआउट के बाद ये अच्छा जंप लगा सकता है और यहाँ पर भी अगर ब्रेकआउट मिलता है तो अच्छे टारगेट हो सकते हैं। तो कल के लिए अगर ये ऊपर की ओर जाता है, जो लेवल हमने बताया वो अगर ब्रेक कर देता है तो क्या हमारे टारगेट हो सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो गाइस इकतालीस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर के अराउंड ये इजी तरीके से मोमेंटम बता देगा। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि 15 मिनट के चार्ट फ्रेम पर भी अगर हम देखें तो बस आपको वेट करना है एक ब्रेकआउट का, और फिर ये हो सकता है कि ये सपोर्ट लेना है। फिर उसके बाद की जो टारगेट है, यहाँ पर जो फर्स्ट टारगेट है हमारा इकतालीस हज़ार दो सौ का होगा। यहाँ पर अगर सपोर्ट ले लेता है ये एक हल्के से गैप डाउन के बाद, और फिर उसके बाद जो टारगेट होगा इकतालीस हज़ार पाँच सौ के अराउंड का। तो एक अच्छी रैली हमें कल के दिन देखने को मिल सकती है। बट डिपेंड करता है यहाँ पर यूएस मार्केट पर भी वो क्या परफॉर्म करता है, और उसके पीछे का रीज़न क्या है गैप अप खुलने का, यहाँ पर एच डी एफ सी, क्योंकि एच डी एफ सी में भी अगर हम देखें तो एच डी एफ सी भी यहाँ पर बिल्कुल पॉजिटिव नज़र आ रहा है। एच डी एफ सी में भी अगर देखें तो यहाँ से एक रिजेक्शन मिलता है डे वन टाइम फ्रेम पर, फिर यहाँ से रिजेक्शन मिलता है, और हम पहले भी बता चुके हैं कि यहाँ से एक बड़ा ब्रेकआउट मिल सकता है, और बिल्कुल एक ब्रेकआउट यहाँ पर मिला। तो गाइज यहाँ पर ये जो मोमेंटम है ये कंटिन्यू हो सकता है, कंटिन्यू होगा। और यहाँ पर जो टारगेट है इसके भी और एच डी एफ सी यहाँ पर जा सकता है सोलह सौ सतहत्तर के अराउंड। और फिर उसके बाद यहाँ पर जो लेवल्स नज़र आते हैं सत्रह सौ के अराउंड तक के लेवल्स यहाँ पर नज़र आते हैं। फिर आईसीआईसीआई की बात करें तो आईसीआईसीआई में भी एक रेंज यहाँ पर ब्रेक हुई है। यहाँ पर अगर आप देखोगे एक रेंज यहाँ पर ब्रेक हुई है, काफ़ी टाइम से यहाँ से एक रिजेक्शन ये ले रहा था और ये रेंज इसने फाइनली ब्रेक कर दी है और यहाँ से एक अच्छा मोमेंटम हम उम्मीद कर रहे हैं कि आएगा। और वही रिलायंस की भी बात करें तो रिलायंस में भी एक बड़ा यहाँ पर ब्रेकआउट हमें मिल सकता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो रिलायंस में भी यहाँ से एक बड़ा रिजेक्शन था, फिर उसके बाद यहाँ से रिजेक्शन आया, फिर उसके बाद अगर आप देखोगे यहाँ से रिजेक्शन आया। तो यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिल जाता है गाइस तो यहाँ से ये ऊपर की ओर जाएगा और nifty के ऊपर काफ़ी बड़ा इंपैक्ट पड़ेगा। nifty में तो आज हमने काफ़ी अच्छा ट्रेड कैच किया था। मॉर्निंग में अगर देखें तो यहाँ पर बिल्कुल अपसाइड की ओर रहा, bank nifty की तरह यहाँ पर ये नीचे की ओर नहीं गया, ये थोड़ा सा ये साइडवेज रहा, बट उसके बाद कंटिन्यू इसने ग्रोथ बता दी और हालांकि हमारा टारगेट यहाँ पर अभी भी रह गया था, बट इसमें भी वही सीन क्रिएट हो रहा है। सत्रह हज़ार पाँच सौ तिरासी का आज हमारा टारगेट था, बट लॉन्ग टर्म के बेसिस पे मैं बता देता हूँ गाइस कि यहाँ पर क्या मोमेंटम इसमें आ सकते हैं। ये जो ऊपर की ट्रेड लाइन है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ट्रेड लाइन है और यहाँ पर भी एक गैप डाउन आया था दस मार्च जैसे मैंने बताया, और वही चीज़ यहाँ पर गैप आज फील हो सकता था। गैप फीलिंग का काफ़ी ऊपर प्रेशर था इसके ऊपर, और इसके ऊपर अगर सस्टेन कर जाती है कैंडल सत्रह हज़ार पाँच सौ तिरासी के ऊपर, यानी अगर अभी देखें तो और बीस पॉइंट इसे गैप अप खुलना होगा उसके लिए। तो यहाँ पर आप देखो तो डे वन टाइम फ्रेम पर काफ़ी बड़े लेवल इसमें अचीव होने वाले हैं। इसमें भी एक बड़ा यहाँ पर ब्रेकआउट आने वाला है। आप देखोगे तो काफ़ी बड़ा ब्रेकआउट यहाँ पर भी हमें देखने को मिल सकता है। तो बस आपको वेट करना, यहाँ से रिजेक्शन है, आप देख सकते हो यहाँ से रिजेक्शन है, और यहाँ पर अगर ब्रेकआउट मिला तो ये बिल्कुल ऊपर का मोमेंटम बता देगा। और ये भी यहाँ पर अगर देखेगा तो अठारह हज़ार उन्नीस हज़ार तक भी जा सकता है आने वाले एक यहाँ पे आने वाले कुछ ही महीनों में। सो गाइस बिल्कुल bank nifty भी यहाँ पर हम पॉजिटिव हैं, एच डी एफ सी यहाँ पर पॉजिटिव है, आई सी आई सी आई पॉजिटिव है और रिलायंस भी पॉजिटिव है, तो बिल्कुल ऊपर के मोमेंटम हमें देखने को मिल सकते हैं। सो गाइस I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.